Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 8 August 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे मेन हेडिंग या कहिए कि पूरा पेज ही इस न्यूज़ पर है और वो न्यूज़ है स्वर्ण तिलक। जो भाला फेंक में नीरज चोपड़ा हैं, उन्होंने टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीत लिया है और व्यक्तिगत स्पर्धा में यह भारत का दूसरा स्वर्ण पदक है। इससे पहले अभिनव बिंद्रा ने निशानेबाजी में 2008 में 2008 में ये पदक जीता था। अब 2021 में स्वर्ण पदक जीता है नीरज चोपड़ा ने, वो भी भाला फेंक में। और देखिए ये इस इतनी दूरी पर इतनी दूरी पर इन्होंने फेंक कर स्वर्ण पदक जीता है। हालाँकि दोनों शुरुआत के दोनों प्रयास में ही इनका स्वर्ण पदक निश्चित हो गया था और इसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इसको अब आज यानी कि 8 अगस्त को अंतिम दिन है बत्तीसवें बत्तीसवें ओलंपिक का। तो भारत ने इस बार अच्छा प्रदर्शन किया है, पदकों की संख्या भी पिछले कई ओलंपिकों से ज़्यादा है। पुरुष हॉकी टीम ने पदक जीता, महिला हॉकी टीम ने अच्छा किया। इन सब बातों को लेकर जो ये टोक्यो ओलंपिक रहा भारत के लिए काफ़ी अच्छा रहा। तो नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीत लिया है। आप देख सकते हैं पूरी न्यू पूरा पेज ही इस पर है। और देखिए ये हैं अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने 2008 बीजिंग ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था। अब नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं कि सुरक्षा परिषद में चर्चा के दौरान बेनकाब हुआ पाकिस्तान। ये न्यूज़ इसलिए है क्योंकि जो सुरक्षा परिषद की बैठक में अफगानिस्तान ने भी, यूएनएससी की बैठक में अफगानिस्तान ने बोला है कि लगभग पाकिस्तान के 20 आतंकी संगठन तालिबान को फंडिंग रूप में भी मदद कर रहे हैं, यानी कि पैसे से भी मदद कर रहे हैं और अपने आतंकी भेजकर अफगानिस्तान के खिलाफ युद्ध में भी मदद कर रहे हैं। तो ये एक चर्चा के दौरान ये सब बातें अफगानिस्तान के द्वारा बोली गई हैं और ख़ासतौर पर यूएनएससी में अफगानिस्तान के राजदूत गुलाम इसकजई द्वारा ये बातें बोली गई हैं। पिछले एक हफ्ते में तालिबान ने जितनी तेजी से अफगानिस्तान के दो बड़े प्रांतों की राजधानी पर कब्जा जमाया है, उससे विश्व बिरादरी में चिंता तो बढ़ी है, लेकिन तालिबान को मिल रही मदद को रोकने के लिए विश्व बिरादरी की तरफ से भी कोई ठोस कदम उठाने के संकेत नहीं है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की अध्यक्षता में अफगानिस्तान के हालात पर हुई चर्चा में तालिबान को मदद देने के मामले में पाकिस्तान की भूमिका पर कई देशों ने सीधे तौर पर या परोक्ष तौर पर सवाल उठाए, लेकिन किसी तरह से इसे किस तरीके से इसे रोका जाए इस पर कोई ठोस कार्रवाई नहीं दिखाई गई।
जो यूएनएससी में अफगानिस्तान के राजदूत हैं गुलाम इसक जईद, उन्होंने भी पाकिस्तान को कई मोर्चों पर घेरने की कोशिश करी। हालांकि भारत ये मुद्दा कई बार उठा भी चुका है। अब UNSC, United Nation Security Council के बारे में आपको लगभग एक हफ्ते से लगातार बताया जा रहा है कि इसमें कितने टोटल सदस्य होते हैं, कितने इस, मतलब कितने स्थायी और कितने अस्थायी सदस्य होते हैं, इसकी स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पर है। आज आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से बताना है इन सब बातों को। यूएनएससी का फुल फॉर्म, इसमें कितने स्थायी और अस्थायी सदस्य हैं, स्थायी सदस्य कौन-कौन से हैं और इसकी स्थापना कब हुई और इसका मुख्यालय कहाँ पर है। नेक्स्ट न्यूज़ है, देश को मिली एक डोज वाली वैक्सीन। देखिए, कोरोना महामारी की जो संभावित तीसरी लहर को मात देने के लिए देश को एक और हथियार मिल गया है। भारत के दवा महानियंत्रक यानी कि डीसीजीआई ने अमेरिका की दवा कंपनी जॉनसन एंड जॉनसन की कोरोना रोधी वैक्सीन के इमरजेंसी इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। इसमें खास बात यह है कि इसकी सिर्फ एक डोज लगेगी। आपने देखा होगा कि Covishield, Covaxin, Moderna, Sputnik V की दो दो डोज लगती हैं, लेकिन इसकी एक खासियत है कि इसकी एक डोज ही लगेगी। अब देखिए यहाँ पर यह भी बताया गया है कि कौन कितनी कारगर है। हालांकि यहाँ पर कोविशील्ड को 90% बताया गया है, लेकिन जब इसका पूरा अध्ययन हम करते हैं, यानी कि जितने इसके फीडबैक हैं हम देखते हैं और देशों के, तो कोविशील्ड को सिर्फ और सिर्फ 75 से 80% प्रभावी बताया गया है। कोवैक्सीन को पिचासी से 90% बताया गया है। मॉडर्ना चौरानवे दशमलव एक, स्पुतनिक इक्यानवे दशमलव छह प्रतिशत बताया गया है। वहीं जॉनसन को अभी इसका इस्तेमाल भारत में हालांकि नहीं हो रहा है, लेकिन विदेशों में इसको पिचासी प्रतिशत कारगर बताया जा रहा है। 16 जनवरी से टीकाकरण अभियान शुरू हुआ था। देश में कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण का अभियान 16 जनवरी से शुरू हुआ था। उस समय कोविशील्ड और कोवैक्सीन को ही मंजूरी थी, लेकिन अप्रैल में स्पुतनिक वी को भी मंजूरी दे दी गई थी। हालांकि मॉडर्ना की वैक्सीन को मंजूरी दी गई है, लेकिन अभी इसका टीकाकरण शुरू नहीं हुआ है। कंपनी ने जाहिर सी बात है खुशी जताई होगी। आवेदन के दिन ही इसे मंजूरी मिल गई थी। 5 अगस्त को जॉनसन एंड जॉनसन ने इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मांगी थी भारतीय स्वास्थ्य मंत्रालय से, तो इसे उसी दिन मंजूरी भी दे दी गई थी। अब तक 5 वैक्सीन को मंजूरी दी जा चुकी है। जॉनसन एंड जॉनसन की इस सिंगल डोज वैक्सीन को मिलाकर अब देश में कोरोना रोधी 5 वैक्सीन को इमरजेंसी इस्तेमाल की मंजूरी मिल चुकी है। सबसे पहले सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड और भारत बायोटेक की कोवैक्सीन को मंजूरी मिली थी। इसके बाद रूसी वैक्सीन स्पुतनिक जिसका उत्पादन और विपणन का काम हैदराबाद की डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज कर रही है। उसके बाद अमेरिकी कंपनी मॉडर्ना की वैक्सीन को मंजूरी दी गई है और अब दूसरी अमेरिकी कंपनी की वैक्सीन को भी मंजूरी मिल गई है। नेक्स्ट न्यूज है, गोगरा पर बनी सहमति से ब्रिक्स शिखर बैठक की खुलेगी राह। तो सबसे पहले हम इसमें, इस न्यूज में ब्रिक्स के बारे में जानते हैं। ब्रिक्स, देखिए ब्रिक्स का फुल फॉर्म होता है Brazil, Russia, India, China, South Africa, इसका फुल फॉर्म होता है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ब्रिक्स जो है वो उभरती राष्ट्र राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं के एक संघ का शीर्षक है। इसके जो घटक हैं वो है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका। हालांकि इसकी शुरुआत 2009 में हुई थी। ब्रिक्स उभरती राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं का एक संघ है, ये आपको बताया गया है कि इसकी स्थापना 2009 में हुई थी और इसके पांच सदस्य देश हैं। मूलतः 2010 में दक्षिण अफ्रीका को भी शामिल कर लिया गया और 2010 से पहले इसे ब्रिक बोला जाता था, लेकिन 2010 के बाद जब साउथ अफ्रीका को जोड़ा गया तो इसमें एस लग गया, इसलिए इसे ब्रिक्स बोला जाता है। रूस को छोड़कर ब्रिक्स के सभी सदस्य विकासशील या नव औद्योगिकृत देश हैं जिनकी अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही है। ये राष्ट्र क्षेत्रीय और वैश्विक मामलों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालते हैं। वर्ष 2019 तक पांचों ब्रिक्स राष्ट्र दुनिया की लगभग 42% आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं और एक अनुमान के अनुसार ये राष्ट्र संयुक्त विदेशी मुद्रा भंडार में 4 खरब अमेरिकी डॉलर का योगदान करते हैं। इन राष्ट्रों का संयुक्त सकल घरेलू उत्पाद 15 खरब अमेरिकी डॉलर का है। ब्रिक्स देशों का वैश्विक जीडीपी में 23% योगदान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि वैश्विक जीडीपी में ब्रिक्स देशों का 23% योगदान है और विश्व व्यापार में लगभग 18% की हिस्सेदारी ब्रिक्स रखता है। वर्तमान में दक्षिण अफ्रीका ब्रिक्स समूह की अध्यक्षता करता है। ब्रिक्स का 10वां शिखर सम्मेलन अफ्रीका में हुआ था। पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर स्थित गोगरा इलाके में सैन्य तैनाती खत्म करने को लेकर भारत और चीन के बीच बनी सहमति ब्रिक्स बैठक पर भी सकारात्मक असर डाल सकती है। पांच देशों ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के संगठन ब्रिक्स की अध्यक्षता इस बार भारत कर रहा है। ब्रिक्स के तहत तमाम बैठकों का दौर चल रहा है और अमूमन इस वर्ष भी बैठक का आयोजन डिजिटल माध्यम से होगा।
इस माह भी ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों, वित्त मंत्रियों, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की अलग अलग बैठक होगी, लेकिन शिखर बैठक की तिथि को लेकर सदस्य देशों के बीच अभी अंतिम फैसला नहीं हो पाया है। अगर एलएसी पर स्थिति दो अन्य क्षेत्रों हॉट स्प्रिंग व देपसांग में सैन्य तनाव खत्म करने को लेकर भी सहमति जल्दी बन जाती है तो फिर सामान्य रूप से शिखर सम्मेलन की संभावना भी बन सकती है। भारतीय पक्ष यह मानकर चल रहा है कि गोगरा इलाके को खाली कराने के बाद चीन शेष बचे दो इलाकों में से सैनिकों को मई 2020 से पहले वाली स्थिति पर ले जाने के लिए भी जल्द ही तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है, स्कूलों में हुनरमंद निकर बनकर निकलेंगी नई पीढ़ी। पढ़ाई के साथ देश की नई पीढ़ी को हुनरमंद बनाने की पहल असर दिखने लगी है। स्कूली स्तर से ही यह मुहिम तेज हुई है। इसके तहत उद्योगों की जरूरत के आधार पर स्किल से जुड़े नए नए कोर्स डिजाइन किए जा रहे हैं, जिसमें संबंधित क्षेत्रों की नामी कंपनियों की भी मदद ली जा रही है। इस दौरान स्कूलों में स्किल से जुड़े जिन कोर्सों को प्रमुखता से शुरू किया जा रहा है वे डाटा साइंस और कोडिंग है, जिसके लिए इस क्षेत्र की बड़ी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट की मदद ली गई है। स्कूलों में स्किल से जुड़े कोर्स को शुरू करने की यह पहल नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के आने के बाद से तेज हुई है, जिसमें वर्ष 2025 तक स्कूलों व उच्च शिक्षण संस्थानों में पढ़ने वाले 50 फीसदी छात्रों को किसी न किसी स्किल से जोड़ने की सिफारिश की गई है, जिसके बाद ही रुचि सामने आई है। हाल ही में सरकार ने शिक्षा मंत्रालय और स्किल मंत्रालय की जिम्मेदारी एक मंत्री को देकर इस मुहिम को और तेज करने का संकेत दिए हैं। नेक्स्ट न्यूज़ पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से। पहली न्यूज़ है कि तीन वर्षों में अमेरिकी, अमेरिका जैसी होंगी देश की सड़कें, और ये स्टेटमेंट दिया है नितिन गडकरी ने। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी अगले तीन वर्षों में देश भर में अमेरिकी स्तर के राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि नेशनल हाईवे विकसित करने का भरोसा जताते हैं। शनिवार को गुजरात के बनासकांठा स्थित दीसा में पौने चार किलोमीटर के एलिवेटेड कॉरिडोर का लोकार्पण करते हुए गडकरी ने वर्तमान में देश भर में हाईवे निर्माण की गति को भी अब तक का सर्वाधिक बताया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश भर में हाईवे निर्माण की गति बेहद तेज है। अगले तीन वर्षों में देश को अमेरिकी स्तर की सड़कें मिलेंगी। उन्होंने ये भी बताया कि अभी तक यानी कि जो आप पिछले कई वर्षों की बात करें तो जो प्रतिदिन सड़कें बनाने का जो लक्ष्य था वो दो किलोमीटर था, यानी कि सिर्फ देश में दो किलोमीटर रोजाना सड़कें बनती थी, जो आज बढ़कर अड़तीस किलोमीटर हो गई हैं। अड़तीस किलोमीटर, आप समझ सकते हैं कितना बड़ा अंतर है ये।
गडकरी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में राष्ट्रीय राजमार्गों का जोर शोर से निर्माण हो रहा है। गुजरात में भारतमाला परियोजना के तहत 25,370 करोड़ रुपए की लागत से विभिन्न परियोजनाओं के तहत 1080 किलोमीटर सड़क का निर्माण हो रहा है। नेक्स्ट न्यूज है, कंपनियाँ मिलता जुलता नाम रखकर फर्जीवाड़ा नहीं कर सकेंगी। कारोबारी जगत की गला काट प्रतिस्पर्धा के बीच धन कमाने के लिए कई बार कंपनियाँ किसी अन्य मशहूर कंपनियों से मिलता जुलता नाम रखकर ग्राहकों को भ्रमित कर अपने उत्पाद बेचती हैं। इससे वास्तविक कंपनी के कारोबार पर असर पड़ता है और जानबूझकर मिलता जुलता नाम रखने वाली कंपनियाँ बिना खास प्रयास किए ही कमाई करती रहती हैं। कारपोरेट अफेयर्स मंत्रालय ने अब इन कंपनियों पर कार्रवाई करने का अधिकार सीधे रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को दे दिया है। वे तीन माह का समय देने के बाद इन कंपनियों का नाम खुद बदल देंगे। मिलते जुलते नाम या ट्रेडमार्क का इस्तेमाल करने की शिकायत आने पर अभी तक कारपोरेट अफेयर्स मंत्रालय ऐसी कंपनियों को नाम बदलने के लिए छह माह का समय देता था। छह माह में भी ऐसा नहीं करने पर उनके खिलाफ अदालत में अभियोजन दाखिल किया जाता था, लेकिन इस प्रक्रिया में निर्णय आने में कई वर्ष लग जाते थे। इस बीच कंपनी आराम से कमाई करती रहती थी, जबकि मुख्य कंपनी परेशान होती रहती थी। मंत्रालय ने नियमों में परिवर्तन कर दिया है और अधिसूचना के अनुसार अब मंत्रालय खुद या किसी शिकायत पर तीन माह में नाम बदलने का निर्देश देगा। नेक्स्ट पेज पर आते हैं, एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में तीन आर्टिकल हैं। पहला आर्टिकल है हमारा निरर्थक हंगामे में उलझा विपक्ष, और ये आर्टिकल लिखा है Dainik Jagran के एसोसिएट एडिटर संजीव गुप्त द्वारा। आर्टिकल में बताया गया है कि संसद के मानसून सत्र को शुरू हुए तीन सप्ताह से ज्यादा हो गए हैं, पर विपक्ष का हंगामा बंद नहीं हो रहा है। अब आप समझ इस बात से भी समझ सकते हैं कि दो हफ्ते जो संसद चली है उसमें कार्रवाई कितनी हुई है, सिर्फ 18 घंटे की, सिर्फ 18 घंटे ही संसद की कार्रवाई हो पाई है। हालाँकि विपक्ष ये मांग करता रहा है कि जो कोरोना की दूसरी लहर आई है, दूसरी लहर, उसमें जो सरकार की नाकामियां थीं उसको लेकर चर्चा के लिए संसद सत्र बुलाया जाए, मानसून सत्र बुलाया जाए, ये पुरजोर तरीके से इसमें मांग की जा रही थी। जब संसद सत्र बुलाया गया, मानसून सत्र शुरू हुआ, तो अब संसद को ही चलने नहीं दिया जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं विपक्ष का एक सूत्री कार्यक्रम है कि हम संसद को नहीं चलने देंगे, जबकि उनके कहना, कह, कथन के अनुसार ही आप कह सकते हैं मानसून सत्र की शुरुआत की गई थी।
हंगामा भारतीय राजनीति और संसदीय लोकतंत्र के लिए हितकारी नहीं है। विपक्ष के अड़ियल रवैये के बावजूद सरकार ने कुछ विधेयक पारित करा लिए हैं, लेकिन विपक्षी दलों को इस पर भी आपत्ति है। विपक्ष के रवैये पर सत्ता पक्ष का खिन्न होना स्वाभाविक है। विपक्ष के रवैये को इंगित करते हुए पिछले दिनों प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यह सेल्फ गोल कर रहे हैं। एक तो विपक्ष चर्चा में भाग नहीं ले रहा है और जब कोई विधेयक सदन में चर्चा के लिए आता है तो वह शोर शराबा करता है। आखिर हंगामा मचाने वाला विपक्ष सरकार पर यह तोहमत कैसे मढ़ सकता है कि वह विधेयकों को एक दो मिनट में पास कर लेती है। संसद में हंगामे को नेतृत्व दे रही जो कांग्रेस संसद में बहस से बच रही है, वह बाहर अपनी सक्रियता दिखा रही है। राहुल गांधी कभी ट्रैक्टर लेकर सड़क पर निकलते हैं और कभी साइकिल लेकर। ऐसा लगता है कि सरकार को सदन के बजाय सड़क पर कटघरे में खड़ा करने का तरीका ही उन्हें रास आ रहा है। अपने देश में जो तमाम समस्याएं हैं उन पर संसद में चर्चा होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। यह अजीब है कि पिछले दिनों कोविड महामारी की दूसरी लहर के दौरान विपक्ष सरकार को आड़े हाथों ले रहा था और विशेष सत्र की मांग कर रहा था। इसके लिए सरकार तैयार भी हुई, पर जब चर्चा का समय आया तो विपक्ष पेगासस जासूसी मामले में सरकार को घेरने की कोशिश करता रहा। राहुल गांधी यह मानकर चल रहे हैं कि उन्होंने विपक्षी नेताओं को नाश्ते पर बुलाकर और फिर उनके साथ साइकिल चलाकर एक बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली है, पर उन्हें याद रखना चाहिए कि विपक्षी दल अपनी राजनीति को क्षेत्रीय नजरिए से देखता है। आज देश के सामने कई जटिल मुद्दे हैं, चाहे पेट्रोलियम पदार्थों के बढ़ते हुए दाम हो या फिर कोविड महामारी के कारण उभरती आर्थिक चुनौतियों अथवा बाढ़ की विभीषिका हो। अगर इन सारे मुद्दों पर चर्चा नहीं होती तो फिर चुनौतियों से पार कैसे पाया जा सकता है। बाकी विपक्ष की तुलना में कांग्रेस के पास अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों का कहीं अधिक तजुर्बा है, लेकिन सदन के भीतर उसका आचरण आश्चर्यजनक है। समझना कठिन है कि देश के सामने उपस्थित चुनौतियों पर कांग्रेस कोई सार्थक बहस क्यों नहीं करना चाहती। नेक्स्ट आर्टिकल है चलने को साधने का तरीका। ये हास्य व्यंग है, इसे डिस्कस नहीं करेंगे। और बेमिसाल नीरज, इस पर भी हम पहली न्यूज में ही डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट न्यूज है कि जल्द ही दौड़ेगी हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन। प्रदूषण मुक्त रेल परिवहन की तरफ अहम कदम बढ़ाते हुए रेलवे ने हाइड्रोजन से ट्रेन चलाने का फैसला किया है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो जल्द ही हरियाणा के सोनीपत और जिंद के बीच हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन पटरी पर उतरेगी। इसी के साथ भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल हो जाएगा जहां हाइड्रोजन से ट्रेन परिचालन होता है। रेलवे अधिकारियों का कहना है कि जर्मनी और पोलैंड में हाइड्रोजन ईंधन से ट्रेन चलाने का परीक्षण किया गया है। भारत में डीएमयू यानी कि डीजल मल्टीपल यूनिट में इसके इस्तेमाल का फैसला किया गया है। नेक्स्ट न्यूज है इंटरनेशनल पेज से।
कि पाकिस्तान में मंदिर तोड़ने वाले 150 कट्टरपंथियों पर केस। आपको पता होगा कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में हिंदू मंदिर तोड़ने के बाद भारत के तेवर तीखे होने का असर हुआ है। पाक सरकार का की नींद टूटी है और पंजाब पुलिस ने 150 कट्टरपंथी मुसलमानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है, जिनमें से 50 को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। यूएन में जुटा जुटा विरोधी म्यांमार के राजदूत को मारने की साजिश विफल। संयुक्त राष्ट्र में म्यांमार के जुंटा सैन्य शासन विरोधी राजदूत क्याओ मो टुन की अमेरिका में हत्या करने की साजिश रची जा रही थी। इस मामले में न्यूयॉर्क में म्यांमार के दो नागरिकों को गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए दोनों भाड़े के अपराधियों को काम दिया गया था कि वे पहले वे मो टुन को इस्तीफा देने के लिए मजबूर करें, वह ऐसा नहीं करते हैं तो उन पर हमला कर दें। क्याओ मो टुन संयुक्त राष्ट्र में म्यांमार के स्थायी प्रतिनिधि हैं। जुंटा के सत्ता में आने के बाद उन्होंने लोकतंत्र समर्थक नेता आंग सान सू की को रिहा कराने के लिए संयुक्त राष्ट्र में उनकी वकालत की और सेना के अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाई थी। फरवरी में सैन्य तख्ता पलट के बाद म्यांमार में राजदूत को धमकी दी गई थी। धमकी के बाद उनकी अमेरिका में सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई थी। न्यूयॉर्क में दक्षिण जिले के अटॉर्नी कार्यालय ने कहा है कि पकड़े गए म्यांमार के नागरिक 28 वर्षीय फियो हेन हट और 20 वर्षीय ये हेन जेव हैं। ये विदेशी राजनयिक पर घातक हमला करने की योजना के आरोपित हैं। तो ये आज का 8 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।